क्या तुमने कभी है सोच के देखा है कि Spider-Man Far From Home में 300 km प्रती घंटे की रफतार से आती हुई bullet train के सामने अगर Spider-Man की जगह हमारा Captain America होता तो क्या वो इसे सर्वाइफ कर पाता वेल अगर देखा जाए तो ये train 300 km प्रती घंटे की स्पीड से आ रही थी और अगर उसके सामने कोई normal human being होता तो उसका तो छोड़ो अल्दो हमारा Captain America कोई normal human नहीं है और ये बंदा बिना पराशूट के plane से पानी में कूद गया था अपनी shield के साथ मतलब हाँ जिगरा तो है इस लॉंडे में लेकिन Captain की Vibranium वाली shield भी उसे bullet train से नहीं बचा पाती क्योंकि सिविल वार में जब Spider-Man Captain को अपनी किक मारता है full force के साथ तब Captain Shield को as a protection यूज़ करता है बट फिर भी Spider-Man की लाच से काफी दूर जाके गिरता है और bullet train की speed Spider-Man की किक के almost thousand times है जिसके force से probably Captain America मर जाता